अब देखिए, जैसे एक होता है magnetic field, magnetic field, magnetic field. देखिए एक्चुअली में जो मैग्नेट के बीच में फोर्स लगता है ना, जो एल, जो चार्जेस के बीच में फोर्स लगता है, वो चार्ज नहीं फोर्स लगाते हैं, वो टग ऑफ वार कौन करता है, मैग्नेटिक लाइंस या इलेक्ट्रिक लाइंस। तो मैग्नेट, दो मैग्नेट, एक नॉर्थ पोल एक साउथ पोल, अगर दो नॉर्थ और नॉर्थ को एक साथ लेके नज़दीक आओ और जरा हैवी मैग्नेट हो और उन्हें जोड़ने की कोशिश करिए जरा, आप नहीं जोड़ सकते, वो जहाँ नज़दीक आएंगे वो इधर से भागने की कोशिश करेंगे, अगर बहुत हैवी मैग्नेट है तो, मतलब जिनकी इंटेंसिटी बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि मैग्नेटिक लाइंस जब आएंगी ना इसे, तो ये कैसे करती हैं, ये अब आपस में टच करना नहीं चाहती हैं, तो ऐसे भागने की कोशिश करती हैं, बिल्कुल पैरेलल जाएंगी लेकिन जुड़ेंगे नहीं, ठीक है। जैसे पिक्चरों में देखा होगा ना, दो हीरो जब लड़ते हैं, हाँ दो हीरो जब लड़ते हैं, जो दोनों की ताकत सेम है ना, तो फिर देखिए <laughs> कैसे, मतलब देखा पिक्चर नहीं हमने बहुत दिन से नहीं दे-, नहीं देखा है पिक्चर। चलो magnetic field के बारे में बात कर रहे हैं। तो मैग्नेट के चारों तरफ का वो फील्ड, वो एरिया जिसमें दूसरा कोई मैग्नेटिक मटेरियल फोर्स एक्सपीरियंस करे या दूसरा कोई मैग्नेट फोर्स एक्सपीरियंस करे, ये magnetic field होता है। Magnetic field लाइंस बिल्कुल वैसे ही होती हैं जैसे कि इलेक्ट्रिक फील्ड लाइंस होती हैं, कि भाई नॉर्थ से निकलती हैं साउथ में मर्ज होती हैं, ये आपको पहले से बताया जा चुका है। अब अगर हम magnetic field की इंटेंसिटी निकालना चाहें, intensity of magnetic field, इसका यूज हमें कहीं करना है इसलिए हम बता रहे हैं, intensity of magnetic field. तो देखो ध्यान से, जिसने फील्ड क्रिएट किया वो एक मैग्नेट था, सोर्स मैग्नेट, ठीक है, और कितनी ताकत का वो फील्ड है वो एक्सपीरियंस कौन करेगा, जिसको कंटा पड़ेगा, जिस पे फोर्स लगेगा। तो उस मैग्नेटिक फोर्स, उस magnetic field में जब कोई मैग्नेट रखा जाएगा या मैग्नेटिक मटेरियल रखा जाएगा, ठीक है, तो इसका एक मान लिया साउथ पोल हमने रख दिया, क्या रख दिया हमने, साउथ पोल रख दिया, जिसको कि आप टेस्ट चार्ज बोलते थे, भाई आप टेस्ट चार्ज बोलते थे ना। तो अगर आपने यहाँ पर साउथ पोल इसका रख दिया, बोले ये कैसे हो सकता है, क्यों नहीं हो सकता है? अगर magnetic field यहां तक हो और आप एक मैग्नेट ऐसे रख दो, हो गया साउथ पोल? नहीं हो गया, हो कुछ भी सकता है, मानने में क्या जाता है। साउथ पोल रख दिया हमने, तो इस पर फोर्स लगेगा ना, तो इस पर लगने वाला फोर्स और जो इसकी पोल स्ट्रेंथ है, यानी यूनिट पोल स्ट्रेंथ पे जो फोर्स लगेगा उसी को तो intensity of magnetic field कहेंगे, ठीक है। तो अगर intensity of magnetic field की बात करें तो हम कहेंगे force acting per unit Pole strength is known as intensity of magnetic field. ठीक है, तो अब किसी bar magnet की वजह से हम magnetic field की वैल्यू निकालने जा रहे हैं। इसके पहले वाले क्लास में हमने सोलेनाइड की वजह से निकाला था ना, तो हम सोलेनाइड को bar magnet मान रहे थे, अब हम bar magnet की वजह से निकालने जा रहे हैं। 99% ये टॉपिक आपके सिलेबस में नहीं पूछा जाएगा, नहीं मतलब प्रूफ नहीं आएगा, फॉर्मूला आप लिखने को आ सकता है, ठीक है, 99%, लेकिन 1% की उसकी वजह से हम निकालने जा रहे हैं। देखो जरा, देखिए जरा समझिएगा, थोड़ा इलेक्ट्रिक फील्ड में हम चलते हैं। इलेक्ट्रिक फील्ड में आपने पढ़ा था कि electric field due to a point charge, electric field due to a point charge, तो वहां पर एक पॉइंट चार्ज यहां रखते थे और उससे आर डिस्टेंस पर जब इलेक्ट्रिक फील्ड निकालते थे तो यहाँ टेस्ट चार्ज रखना पड़ता था, याद है ना। तो दोनों पे लगने वाला फोर्स का फॉर्मूला क्या था, one upon four pi epsilon naught Q Q naught upon R square. और जब इंटेंसिटी निकालते थे तो यूनिट टेस्ट चार्ज से डिवाइड कर देते थे, ठीक है, तो क्यू नॉट यहां से गायब हो जाता था, तो ये आता था one upon four pi epsilon naught Q upon R square. यही डायरेक्ट फॉर्मूला हमको लिखना है, ठीक है। तो होगा क्या कि यहाँ नॉर्थ और साउथ पोल हम रखेंगे, यहाँ एक मैग्नेट रखेंगे। अब मैग्नेट रखेंगे तो उसके पास नॉर्थ और साउथ पोल होगा, उसकी पोल स्ट्रेंथ होगी, लेकिन जो, जो, अ, फोर्स एक्सपीरियंस करेगा वो होगा टेस्ट चार्ज। तो उसको पहले से हम क्या मान लेंगे, यूनिट, उसको यूनिट चार्ज हम मान के चल रहे हैं, ठीक है। अच्छा, वहां पर जो टेस्ट चार्ज रखते थे वो कैसा रखते थे, पॉजिटिव। टेस्ट चार्ज जो रखते थे वो पॉजिटिव रखते थे। तो, तो यहाँ पॉजिटिव की तरह कौन बिहेव कर रहा है, तो हम यूनिट नॉर्थ पोल रख देंगे, यानी ऐसा नॉर्थ पोल जिसकी जो पोल स्ट्रेंथ तो कैसी है, यूनिटी, वो रख देंगे, वो दिखेगी नहीं। कोई कहे दिख नहीं रहा, बोले यूनिट है ना, इतना छोटा है, काय को दिखेगा, काय को चश्मा लगा देख रहे हो, मान लिया रखा हुआ है। तो देखिए axial position पर magnetic field हम निकालें कैसे, सावधान। हमने कहा भाई ये एक मैग्नेट है, लैंग्वेज मैं नहीं लिख रहा हूं, जब बोल रहा हूं वही लैंग्वेज है। ये एक मैग्नेट है और ये इसकी एक्सिस है, ये इसकी एक्सिस है और इसके ये इसका मिड पॉइंट है, है ना। तो ये एल डिस्टेंस हुई मिड पॉइंट से, तो ये इधर और इधर से भी ये एल डिस्टेंस हुई, और इसका ये कौन सा पोल ले लें। अब जरा बिल्कुल इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट को दिमाग में रखो। इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट में इधर नेगेटिव लेते थे, इधर पॉजिटिव लेते थे। केवल रीजन ये था कि जो इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट की डायरेक्शन थी, वैद्युत द्विध्रुव आघूर्ण, एक आध वर्ड Hindi में बोल देते, अब हमको लगा तुम एडजस्ट कर लेते हो, उसकी डायरेक्शन नेगेटिव से पॉजिटिव होती थी। तो मैं यहाँ साउथ पोल लिखूंगा और यहाँ पर लिखूंगा नॉर्थ पोल, है ना। और इसके मिड पॉइंट ओ से आर डिस्टेंस पर इसके एक्सिस पर एक पॉइंट पी है जहां पर Magnetic field निकालना है। लैंग्वेज समझ में आई? A magnet is placed, a bar magnet is placed whose length is 12 and on its axis at the distance r from its midpoint there is a point P at which magnetic field is required. इसमें magnetic field हमको निकालना है, ठीक है। तो magnetic field का मतलब क्या होता है? यहाँ पर एक यूनिट टेस्ट चार्ज बोले तो एक पोल, पोल स्ट्रेंथ जिसकी यूनिटी हो, नॉर्थ पोल एक रखा जाएगा, उस पर फोर्स निकालने, तो जो यूनिट नॉर्थ पोल पे फोर्स लगेगा वही magnetic field तो है, ठीक है। तो हमने कहा कि let a unit north pole, unit north pole, unit north pole means होता है whose pole strength is, whose pole strength is unity is placed. उसे फायदा ये होगा ना कि वहां पर हमको कैलकुलेशन नहीं करना पड़ेगा, अदरवाइज आपको वैल्यू निकालनी पड़ेगी। हाँ सही तो है ही है, हाँ नॉर्थ पोल कुछ ज़्यादा स्ट्रेंथ ज़्यादा हो गया, अरे ठीक है, दोनों पोल की सेम वो समझी जाए, थोड़ा सा अच्छा बना दो, हाँ अरे ठीक है, ये आर डिस्टेंस पर है। तो हमने कहा है कि यूनिट पोल रखा हुआ है। अब जरा देखिएगा, तो इस नॉर्थ पोल की वजह से इस पर फोर्स लगेगा, force acting on it, on it मतलब on this north pole due to this, language नहीं लिख रहा हूं मैं कोई, तो ये फोर्स कितना लगेगा उसका नाम दे दिया हमने F N, due to north pole, force acting on unit pole due to this north pole. तो फॉर्मूला क्या बताएगा, mu naught upon four pi, mu naught upon four pi Q M, इसकी पोल स्ट्रेंथ अपान यहां से इसकी डिस्टेंस कितनी है, आर माइनस एल है ना, तो आर माइनस एल का होल स्क्वायर। अरे अभी आप कूलाम्स लॉ पढ़े हैं ना मैग्नेट का, तो उसी से तो निकाला हमने इसको। अच्छा ये फोर्स कैसा लगेगा, अट्रैक्शन या रिपल्सन? अरे वाह, मतलब नॉर्थ पोल, नॉर्थ पोल को अट्रैक्ट कब से करने लगा, ये रिपल्सन लगेगा, तो ये फोर्स इधर की ओर लग रहा है ना नॉर्थ पोल की वजह से एफ एन, ठीक है। अच्छा, और ड्यू टू साउथ पोल ये उसको क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा, तो उसकी वजह से फोर्स लग रहा है वो क्या होगा, mu naught upon four pi Q M upon R plus L का होल स्क्वायर। और ये कैसा फोर्स होगा, ये अट्रैक्शन लगेगा due to south. Force per unit test charge, वही तो इंटेंसिटी होती है इलेक्ट्रिक फील्ड की। तो force per unit this pole, इधर देखिए, force per unit this pole उसी को तो कहेंगे intensity of magnetic field. तो एक्चुअली ये जो नेट फोर्स लग रहा है यही तो नेट magnetic field है, क्योंकि फोर्स पर यूनिट चार्ज यही तो मैग्नेटिक फोर्स है। एक तरीके से ये magnetic field हो गया ड्यू टू नॉर्थ, ये magnetic field होगा ड्यू टू साउथ। सही मैं कह रहा हूं, नहीं कह रहा हूं? तो अब बताओ बी एन और बी एस में बड़ा कौन है? बी एन और बी एस में बड़ा कौन है? बी एन बड़ा है, कारण
कारण क्योंकि सर डिनोमिनेटर
हाँ मैथमेटिकली डिनोमिनेटर छोटा है, और अगर फिजिक्स की भाषा में कहें तो नॉर्थ पोल नज़दीक है तो उस पर फोर्स ज़्यादा, भौकाल ज़्यादा होगा उसका, इसका भौकाल कम होगा। तो जब नेट magnetic field हम निकालेंगे, नेट magnetic field कहाँ पर? एट पी, तो बी इज इक्वल टू क्या करेंगे, बी एन में से बी एस माइनस कर दें। बी एन बोले तो इसमें कुछ कॉमन ले लो, तो mu naught upon four pi Q M common ले लें, तो आएगा one upon R minus L का whole square minus one upon R plus L का होल स्क्वायर। ठीक है, नोट करिए यहाँ तक। तो जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो बी इज इक्वल टू आएगा mu naught upon four pi into Q M. जरा यहाँ देखिए, यहाँ पर अब डायग्राम रब, अभी नहीं रब करेंगे, थोड़ा सा जगह चाहिए और हमको, यहाँ से लिखे आ रहा है mu naught upon four pi into Q M. यहाँ क्या आएगा, आर प्लस एल का whole square minus R minus L का होल स्क्वायर अपान, इसको हम R square minus L square का होल स्क्वायर ले सकते हैं। A plus B A minus B LCM ले लिया तो यही तो आएगा ना। अब देखिए तो mu naught upon four pi into Q M, देखो मैं डायरेक्ट कर रहा हूँ इसमें, इसको खोलेंगे तो आर स्क्वायर आएगा, इसको खोलेंगे तो प्लस का आर स्क्वायर आएगा, और पीछे से निगेटिव जाएगा तो आर स्क्वायर आर स्क्वायर उड़ गया, प्लस एल स्क्वायर माइनस उड़ जाएगा, यहाँ प्लस प्लस का टू आर एल आएगा, यहाँ माइनस टू आर एल आएगा, और ब्रैकेट खोलेंगे तो फोर आर एल हो जाएगा, तो फोर आर एल और नीचे आएगा R square minus L square का एल क्या है, the distance between these two का आधा, वेरी स्मॉल वैल्यू, और वेरी स्मॉल वैल्यू का स्क्वायर करेंगे तो और स्मॉल वैल्यू, तो आप लिखेंगे as L is less and less than R, so neglecting L square. L square वहां नेग्लेक्ट होगा जहां बड़े के साथ होगा। भाई भाई से कोई लेबर है अपने ससुराल जाता है तो वहां तो जीजा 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 कहा जाता है, क्यों? और तुम्हारे साथ जाएगा तो तुम्हारे ससुराल साथ में ले गए उसको, तो वहाँ उसको उतनी रिस्पेक्ट मिलेगी, तुम तो उसे काम कराओगे, ए, जरा ये करना, तो ये बेचारा इनके साथ फंस गया करके, इसलिए इसको यहाँ नेग्लेक्ट कर दिया गया। अकेले भौकाली है, देखो ऊपर रख लिखा है, इसको कोई नहीं हटा सकता। अब हटाओ इसको, क्या आएगा, तो आएगा mu naught upon four pi Q M, ये क्या ऊपर आएगा, four R L upon R to power four, R cube बचेगा ना, तो mu naught upon four pi, two अलग कर दो, two Q M into L अलग कर दो, अपान आर क्यूब अलग कर दो। इसको पहचानते हैं आप, मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट, ये क्यू एम सफिक्स में है, यह है मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट। तो कर दीजिए इसको स्मॉल एम कर दो, तो ये हो जाएगा आपका B is equal to mu naught upon four pi two M upon R cube. तो ये magnetic field हो गया, जहां एम क्या है, Q M into two L, that is magnetic dipole moment. ठीक है, नेट जो फील्ड है उसकी डायरेक्शन इधर होगी ना, ये बी, क्यों, और जो मैग्नेटिक डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन भी तो इधर ही है, एम की भी तो ये डायरेक्शन है। तो अगर वेक्टर फॉर्म में लिखेंगे तो आप यहाँ वेक्टर चढ़ा दो, क्योंकि दो, दोनों डायरेक्शन कैसी है, सेम है, चढ़ा सकते हैं ना। तो नोट करें इसको।